हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक होंगे। तो मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी, जो है Aloo Gosht Ki Recipe। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने लिया है आधा किलो गोश्त, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट, एक दालचीनी की लकड़ी ली है, दो तेज़पत्ते लिए हैं, दो आड़ी मैंने कटी हुई प्याज ले ली है, थोड़े से कटे हुए आलू ले लिए हैं, एक प्याज का हम पेस्ट बना लेंगे। अब हम एक कुकर लेंगे, उसमें हम डालेंगे चार चम्मच ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा, उसमें हम डालेंगे अपनी कटी हुई प्याज। मैंने दो आड़ी काटी थी। अब हम इसमें डाल देंगे अपने तेज़पत्ता और लकड़ी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज हमारी गोल्डन हो जाएगी, उसमें हम डालेंगे अपना गोश्त। गोश्त आप मटन का भी ले सकते हैं, हमारा बीफ का है। गोश्त डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर हम इसको भून लेंगे। भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपना अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन डालने के बाद हम अच्छे से इसको भून लेंगे ताकि हमारे गोश्त की स्मेल बिल्कुल भी ना आए, निकल जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपनी प्याज जो मैंने पीस कर रखी थी, एक बड़े साइज़ की थी प्याज जो मैंने पेस्ट बना लिया था जिसका। अब हम इसको डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डालेंगे हम हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे हम धनिया पाउडर। सब कुछ डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना एक चम्मच नमक मैंने डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। डालने के बाद हम इसको अच्छे से भून लेंगे, बहुत अच्छे से भूनेंगे ताकि इसकी स्मेल निकल जाए सबकी। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी हम गलने के हिसाब से डालेंगे। एक गिलास मैंने डाल दिया है। डालने के बाद हम इसको बंद कर देंगे और चार पाँच सीटी हम ले लेंगे। हमारा गोश्त बहुत अच्छे से गल चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने कटे हुए आलू। अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसको डालने के बाद। अब हम इसमें ऐड करेंगे, सबसे लास्ट में हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, जिससे हमारे गोश्त की स्मेल बहुत ही अच्छी हो जाती है। इसको डालने के बाद हमारी गोश्त की रौनक ही चेंज हो जाती है, तो बहुत अच्छा बनता है। अब हम इसमें डालेंगे अपना पानी। अच्छे से भून लिया था मैंने। अब इसमें ऐड कर दिया पानी। पानी आप अपने हिसाब से जितना आपको सालन रखना है उतना डालें। डालने के बाद हम इसको एक बार खौला लेंगे। खौलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपनी हरी धनिया जो मैंने काट कर रखी थी। देखिए इसका फाइनल लुक है, बहुत अच्छा बनके तैयार हुआ है। गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आपको मेरी कैसी लगी, ताकि मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपी लेकर आ सकूं। ये है इसका फाइनल लुक, देख सकते हैं आप कितना यमी बना है। अल्लाह हाफिज़।